नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि voglinorm tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, voglinorm tablet को कैसे लेना चाहिए और voglinorm tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि voglinorm tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। वोग्लिनॉर्म एक ब्रांड नेम है। voglinorm tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन वोग्लिबोस होता है। voglinorm tablet 0.2 mg और 0.3 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। voglinorm tablet का उपयोग टाइप 2 डायबिटीज में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है। voglinorm tablet शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कम करती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है और शरीर की नसें डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ति प्री डायबिटिक स्टेज पर है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डायबिटीज की समस्या है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में voglinorm tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में voglinorm tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, पेट में दर्द होना, दस्त होना, कब्ज होना, भूख कम लगना, सीने में जलन होना, पेट से गैस ज्यादा निकलना और सिरदर्द होना आदि side effects voglinorm tablet की वजह से हो सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति को voglinorm tablet को लेने के बाद त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर खुजली होती है तो ऐसे व्यक्तियों को voglinorm tablet को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण voglinorm tablet की वजह से एलर्जिक रिएक्शन होने पर हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि voglinorm tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। voglinorm tablet को खाना खाने से तुरंत पहले लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर voglinorm 0.2 mg या 0.3 mg tablet को दिन में तीन बार लेने की सलाह देते हैं। voglinorm tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको voglinorm tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि voglinorm tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको voglinorm tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको voglinorm tablet को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेड्यूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने पर जी मिचलाना, दिल की धड़कन का तेज होना, आंखों से धुंधला दिखाई देना, पसीना आना, सिर चकराना, शरीर में कंपन, कंफ्यूजन होना और भूख का ज्यादा लगना आदि लक्षण शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने की वजह से हो सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 70 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से कम है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल कम है। ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने पर शुगर लेवल को ठीक करने के लिए शहद, चीनी, ग्लूकोज टैबलेट या फलों के जूस आदि में से आप किसी एक का सेवन कर सकते हैं। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको voglinorm tablet के साथ-साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता व तनाव से बचना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि voglinorm tablet प्रेग्नेंट महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं को voglinorm tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए voglinorm tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका voglinorm tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।